नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई है कि केंद्रीय कर्मचारियों के लिए आ गई है बहुत बड़ी खबर। 18 महीने के डीए एरियर का जो इंतजार कर रहे थे उसको लेकर सरकार ने, केंद्र सरकार ने कर दिया है बहुत बड़ा फैसला। तो दोस्तों 18 महीने के डीए एरियर को लेकर जो बड़ा फैसला हुआ है हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुंच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि पिछले जुलाई 2020 से जनवरी 2021 तक डीए एरियर बकाया है। ऐसे में सभी विभाग के कर्मचारियों द्वारा 18 महीने के डीए एरियर का इंतजार लंबे समय से हो रहा है। केंद्र सरकार व राज्य कर्मचारियों द्वारा महंगाई भत्ते को लेकर मांग की जा रही है। वही 18 महीने का बकाया महंगाई भत्ते को लेकर किसी भी प्रकार का सरकार द्वारा फैसला नहीं लिया गया। दोस्तों 1 फरवरी 2023 को बजट पेश किया गया था जिसमें इस पर किसी भी तरह का कोई फैसला नहीं लिया गया। इस 18 महीने के डीए एरियर का जो लोग लंबे समय से इंतज़ार कर रहे हैं उनका इंतज़ार शायद अब पूरा हो जाए। दोस्तों अब डीए में 4% की बढ़ोतरी की संभावना हो रही है। सरकार जल्द ही इसको लेकर बड़ा फैसला ले सकती है। अगर आप भी सरकारी कर्मचारी है या आपके घर में कोई सरकारी कर्मचारी है तो यह खबर आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस समय महंगाई भत्ते की मांग लगभग कई महीनों से की जा रही है। दोस्तों जानकारी के लिए आप सभी को पता होना चाहिए कि वर्ष में दो बार केंद्र एवं राज्य के कर्मचारी के महंगाई भत्ते को निर्धारित किया जाता है। वर्ष का पहला महंगाई भत्ता होली से पहले निर्धारित किया जाए, लेकिन होली भी जा चुकी है। अभी तक सरकार की तरफ से किसी भी प्रकार का कोई निर्णय नहीं लिया गया। सभी कर्मचारियों द्वारा 4% तक के महंगाई भत्ते को लेकर मांग की जा रही है। अभी वर्तमान में महंगाई भत्ता 38% है। अगर महंगाई भत्ते में 4% की बढ़ोतरी होती है तो महंगाई भत्ता 42% पर पहुंच जाएगा। ऐसे में पिछले 18 महीने का डीए एरियर बाकी है। इस संबंध में स्टाफ साइड की राष्ट्रीय परिषद के सचिव शिव गोपाल मिश्रा ने 18 अगस्त 2022 को कैबिनेट सेक्रेटरी एवं नेशनल काउंसिल जेसीएम के चेयरमैन को पत्र लिखा, लेकिन किसी भी प्रकार का अभी तक कोई फैसला नहीं लिया गया। तमाम एक्सपर्ट और स्टाफ साइड के राष्ट्रीय परिषद के सचिव शिव गोपाल मिश्रा की माने तो लेवल वन के कर्मचारियों का ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये से सैंतीस हज़ार पाँच सौ पचास रुपये तक, लेवल तेरह सातवें वेतन आयोग आधार माने तो एक लाख तेईस हज़ार से लेकर दो लाख पंद्रह हज़ार नौ सौ रुपये एवं लेवल चौदह के बेसिक पे स्केल को आधार मानकर एक लाख चौवालीस हज़ार दो सौ से लेकर दो लाख अठारह हज़ार दो सौ तक का डीए एरियर बकाया है। अगर भुगतान होता है तो यह राशि हजारों से लेकर लाखों तक पहुंच जाएगी। इससे सभी कर्मचारियों को बहुत बड़ी राहत मिलेगी। दोस्तों, इस आर्टिकल के जरिए हमें यह पता चल रहा है कि वर्ष में दो बार महंगाई भत्ता सरकार द्वारा निर्धारित किया जाता है। वैसे तो पहला महंगाई भत्ता वर्ष के मार्च महीने में निर्धारित की जाती थी, तो अब ऐसी उम्मीद की जा रही है कि शायद 15 मार्च को होने वाली कैबिनेट बैठक में सरकार महंगाई भत्ते को लेकर कोई बड़ा फैसला दे दे। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।